सल्मान के लिए बुरी खबर मुश्किल में दबंग खान सुप्रीम कोट पहुचा चिंकारा केस सल्मान से कोट ने मांगा जवाब बॉलिवूट के दबंग आक्टर सल्मान खान एक बार फिर मुश्किलों में है सल्मान के लिए सुप्रीम कोट से बुरी खबर आई है चिंकारा शिकार के मामले में जोधपुर हाई कोट से तो सल्मान खान बड़ी हो गए थे लेकिन हाई कोट के इस फैसले के खिलाफ राजस्थान सरकार ने सुप्रीम कोट का दर्वाजा खटखटाया था जिसे अब सुप्रीम कोट की मनजूरी मिल गई है सुप्रीम कोट द्वारा सल्मान खान को एक नोटिस जारी किया है बता दें की दायर याचिका में राजस्थान सरकार ने कहा है कि सुप्रीम कोट हाई कोट के फैसले पर ततकाल प्रभाव से रोक लगा कर निचली अदालत के फैसले को लागू करे और सल्मान खान को सरेंडर करने का आदेश दे ताकि वह बाकी की सजा पूरी कर सकें आपको बता दें कि इसी साल जुलाई में जोदपुर हाई कोट सल्मान खान को राहत देते हुए काला हिरन और चिंकारा शिकार मामले में बरी कर चुकी है इससे पहले निचली अदालत ने सल्मान को अवैद रूप से शिकार करने के दो अलग-अलग मामलों में एक साल और पांच साल की सजा सुनाई थी जिसे हाई कोट ने खारच कर दिया था हाई कोट के इसी फैसले के खिलाफ राजस्थान सरकार ने सुप्रीम कोट में याचिका डाली थी जिसे सुप्रीम कोट बारा सुईकार कर लिया गया है तो साफ है कि सल्मान खान एक बार फिर मुसीबत में है और ये तब तक जारी रहेगी जब तक कि सुप्रीम कोर्ट मामले पर फैसला ना सुना दे